देखिए दोस्तों, आपके पास Poco की मोबाइल हो, Redmi की मोबाइल हो, Xiaomi की मोबाइल हो या MI की मोबाइल हो, ये चारों ब्रांड्स एक ही होते हैं, ठीक है। और आपकी डिवाइस FRP lock है तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप Poco, Redmi, Xiaomi या MI के उन सभी मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं जिसका software MIUI 12, MIUI 13 या बिल्कुल लेटेस्ट MIUI 14 से अप टू डेट होगा। मेरे पास ये जो डिवाइस है दोस्तों Poco ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, मॉडल नंबर है poco x5 pro 5G। Video को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको poco x5 pro 5G का FRP bypass करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं, इस मेथड से आप Poco, Redmi, Xiaomi या MI के उन सभी मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं जिसका सॉफ्टवेयर बिल्कुल लेटेस्ट MIUI 14 से अप टू डेट होगा। सबसे पहले मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है ये पूरी तरह से FRP lock है। यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, अब यहाँ से करता हूँ नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है poco x5 pro 5G ये पूरी तरह से FRP lock है। और ये देखिए, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है। डिवाइस का FRP bypass करने के लिए दोस्तों यहाँ आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन है कि आपको ये पासवर्ड वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये जो पासवर्ड है, पासवर्ड हमें नहीं पता है, ध्यान दीजिए पासवर्ड की जगह पे पिन या पैटर्न का भी ऑप्शन हो सकता है। सेकंड ऑप्शन की बात करें तो सेकंड ऑप्शन ऊपर की तरफ देखिए लिखा है यूज गूगल अकाउंट इंस्टीड, मैं इस पर क्लिक करता हूं और अब देखिएगा यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए फाइनली वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। यानी कि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए हमें इसी डिवाइस का जीमेल आईडी यानी कि ईमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए। अब देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। सबसे पहले ईमेल और फोन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। कीबोर्ड में देखिए ये सिंबल आपको देखने को मिलता है, इस सिंबल पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये सारे ऑप्शन आएंगे, बिल्कुल लास्ट में आपको दिखेगा मोर, यहाँ पे सेटिंग जैसा है, आप इस पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना दोस्तों अबाउट पे। अबाउट के बाद प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करिए तो प्राइवेसी पॉलिसी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी ओपन होगा तो ये सारा जो टेक्स्ट दिख रहा है, आप कहीं भी अपनी फिंगर ऐसे प्रेस करके रखें, ठीक है। प्रेस करके रखेंगे तो ये देखिए कॉपी शेयर सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन आएगा। आप सिंपल शेयर पे क्लिक करें। जैसे ही शेयर पे क्लिक करेंगे तो शेयर के ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पे दिखेगा मैसेज, आप मैसेज पे क्लिक करें। मैसेज के बाद आपको न्यू मैसेज पे क्लिक करना है। टाइप नेम फोन नंबर का ऑप्शन है तो यहाँ पे आप सिंपल टाइप कर दें one two one. One two one type करने के बाद send to one two one का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करें। यहाँ पे मैसेज बॉक्स ओपन हो गया, ये सारा आप डिलीट कर दें। अब यहाँ पे दोस्तों आपको स्मॉल लेटर में टाइप करना है W W W dot YouTube dot com. Display पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। ये देखिए मैंने टाइप किया। अब उसके बाद आप सिंपल एस एम एस पे क्लिक कर दें। ऐसा करेंगे तो यहाँ पे देखिए टैप टू लोड प्रीव्यू दिखता है, आप इस पर क्लिक करिए तो यहाँ पे आपको यूट्यूब आप देख, देखने को मिल जाएगा। ये रहा यूट्यूब, आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यूट्यूब ओपन हो गया। एक चीज ध्यान दें, परमिशंस जो भी हैं सारे परमिशन को आपको अलाउ करना है। ऊपर की तरफ देखिए अकाउंट का ऑप्शन है, अकाउंट पे क्लिक करिए। उसके बाद सेटिंग पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको अबाउट पे क्लिक करना है और उसके बाद यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे क्रोम ब्राउजर आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगा।
एक्सेप्ट करिए और यहाँ से नो थैंक्स करिए, ठीक है। फिर से आपको नो थैंक्स पे क्लिक कर देना। ये देखिए ब्राउजर ओपन हो गया। ऊपर का एरिया एड्रेस बॉक्स होता है, एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको सिंपल टाइप करना एड रोम, डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। उसके बाद आप एंटर करिए, आपको एक वेबसाइट दिखेगी बाईपास गूगल अकाउंट 2023, इस पर क्लिक करिए तो आपके डिवाइस में एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे थर्ड नंबर पे आपको दिखता है ओपन सेटिंग, आप इस पर क्लिक करें तो आप देखेंगे दोस्तों, ये देखिए आपकी डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो गई, ठीक है। अगर मैं अबाउट फोन पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस का जो सॉफ्टवेयर है बिल्कुल लेटेस्ट MIUI 14.0.3 से अप टू डेट है और मॉडल नंबर देखिए Poco X5 Pro 5G, Android version आप देख सकते हैं बिल्कुल लेटेस्ट 13 है। ओके, अब हम यहाँ से ऊपर से बैक चलते हैं। ऊपर देखिए बिल्कुल सर्च सेटिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आपको सिंपल टाइप करना है दोस्तों फाइंड ऐप, तो यहाँ पे मैंने सिर्फ फाइंड टाइप करूंगा। यहाँ पे फाइंड जैसे ही टाइप करूंगा दोस्तों तो ये देखिए फाइंड ऐप का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। अब देखिए ऊपर की तरफ चार ऑप्शन है, थर्ड जो ऑप्शन है फाइंड ऐप्स का है, आप इस पर क्लिक करिए। तो ये देखिए यहाँ पे गेट ऐप होता है बाय डिफॉल्ट आपके Poco, Redmi या Xiaomi की मोबाइल में, तो ये गेट ऐप ओपन हो गया। इस ऑप्शन को आप सिंपल ऊपर से स्किप कर दें। स्किप करने के बाद ये देखिए अपडेट आ गया ना, तो एक पॉइंट आपको यहाँ से बैक आना है। ये देखिए सर्च है, आप सर्च पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको टाइप करना है एक्टिविटी लॉन्चर, ठीक है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सिर्फ एक्टिव टाइप किया तो ये देखिए एक्टिविटी लॉन्चर ऊपर की तरफ आ गया। यहाँ पे सामने लिखा है इंस्टॉल, मैं इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगा, ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए ओपन का ऑप्शन है, मैं इसे यहाँ से ओपन कर लूंगा। यहाँ से आपको ओके कर देना है तो एक्टिविटी लॉन्चर यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिए Poco, Redmi, Xiaomi, MI, ये जो चारों ब्रांड्स हैं सबका FRP इसी तरीका से बाईपास होगा, चाहे उसका सॉफ्टवेयर एंड्रॉयड 11, 12 या 13 से अप टू डेट हो। अब ये देखिए यहाँ पे एक्टिविटी लॉन्चर ओपन हो गया, ऊपर की तरफ सर्च है, आप सर्च पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको सिंपल टाइप करना है दोस्तों स्पेस, डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। स्पेस टाइप करने के बाद ये जो स्पेस बटन है इसे एक बार प्रेस करें तो यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। जो सेकंड वाला ऑप्शन है सेकंड स्पेस फिंगरप्रिंट, आप इस पर क्लिक करिए, ओके, और इस ऑप्शन को यहाँ नीचे से आप सिंपल स्किप कर दें, ओके। और बस मैं आपको बता दूं आपके डिवाइस का FRP कंप्लीटली बाईपास हो गया, ठीक है। ये देखिए डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हो गया। लेकिन एक चीज ध्यान दें, यहाँ पे डिवाइस का FRP 110% bypass हो चुका, लेकिन आप देखेंगे दोस्तों तो ये देखिए ऊपर की तरफ छोटा सा कोने में देखिए लॉकर शो कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए करना क्या है दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है ना कि होम स्क्रीन ओपन नहीं होता है, या अगर ओपन हो गया, जैसे कि ओपन हो गया डिवाइस का FRP bypass हो गया, कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। देखिए नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है स्किप पे क्लिक करने के बाद होम स्क्रीन ओपन भी नहीं होता है, ठीक है। या ओपन हो गया तो ऊपर की तरफ देखेंगे तो कोने में छोटा सा लॉकर शो करेगा। तो इस कंडीशन में आपको करना क्या है, पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और डिवाइस को रिबूट कर देना है, यानी कि रिस्टार्ट कर देना, ठीक है। तो यहाँ से डिवाइस को मैं रिबूट कर देता हूँ, ठीक है। आफ्टर रिबूट, जब डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखेंगे दोस्तों ना तो ऊपर की तरफ लॉकर शो करेगा और जो नोटिफिकेशन पैनल वर्क नहीं कर रहा है वो भी प्रॉपर वर्क करने लगेगा। ये पूरा फुल प्रोसेस था Poco, Redmi, Xiaomi या MI के उन सभी मोबाइल का FRP bypass करने का जिसका सॉफ्टवेयर miui 12, miui 13 या बिल्कुल लेटेस्ट miui 14 से अप टू डेट होगा। एंड्रॉयड वर्जन की बात कर लूँ दोस्तों, एंड्रॉयड 11 हो, 12 हो या बिल्कुल लेटेस्ट 13 हो, सारे मोबाइल की मैं बात कर रहा हूँ। Redmi, Xiaomi, Poco, सारे ब्रांड्स की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये चारों ब्रांड्स एक ही होते हैं और सबका जो miui वर्जन है बिल्कुल सेम होता है, ठीक है। तो इस तरीका से सारे मोबाइल का आप FRP bypass कर सकते हैं। ये देखिए डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो गई। अब यहाँ से मैं थोड़ा सा स्वाइप करता हूँ और यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन पैनल जो वर्क नहीं कर रहा था, ये देखिए प्रॉपर वर्क करने लगा। ओके, और ऊपर की तरफ ध्यान देंगे तो अब देखिए ऊपर की तरफ कोई भी लॉकर शो नहीं कर रहा है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें। ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। एक चीज और, अगर आपको डिवाइस परचेज करनी हो poco x5 pro 5G, तो इसके सारे कलर, सारे वेरिएंट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.